Hello viewers and welcome once again. मैं डॉक्टर रोहित चक्रवर्ती आप सभी व्यूअर्स का welcome करता हूं अपने चैनल पे। और आज हम लोग बात करने वाले हैं Homeopathy medicines जो कि आप लोग घर पे रख सकते हैं। वेरी इफेक्टिव मेडिसिन हैं जो कफ cold, जैसा कि मैंने लिखा है cold में, चेस्ट कंजेशन में अगर आपको खांसी है, आपको छाती में ऐसा लग रहा है कफ काफी जम गया है, सू सू आवाज हो रही है, रात को सोने में आपको काफी ज्यादा खांसी आ रही है, इवन हाई Fever में, ये कुछ मेडिसिन है जो मैंने यहाँ पे लिस्ट लिखी है। सेवन Homeopathic Medicine है जिनको आप घर पे रख सकते हैं, बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी बहुत इफेक्टिव है। अगर आज की डेट में आप लोग एलोपैथी मेडिसिन ले रहे हैं और एंटीबायोटिक्स लेने के बाद भी अगर आपको Cough and cold ठीक नहीं हो रहा है और फ्रिक्वेंटली आपको एलोपैथी मेडिसिन लेनी पड़ रही है, तो मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप एलोपैथी मेडिसिन ना लेके ये कुछ मेडिसिन रखिए अपने घर पे। आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं और आप बच्चों को भी दे सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और मैं कुछ मेडिसिन के आपको बता रहा हूं, इनके बारे में आप लिख लीजिए और ये आपको इजीली अवेलेबल हो जाएंगी मार्केट में किसी भी Homeopathy medicine पे, तो इनका आप यूज कर सकते हैं। फर्स्ट मेडिसिन मैंने यहाँ लिखा है यूपेटोरी पर्फ थर्टी, स्पेलिंग है E U P A T O R I, perf thirty. ये अगर आपको Cough and cold है और आपको खांसी आ रही है बार बार तो आप इसको ले सकते हैं। सेकंड है एंटिम टार्ट, एंटिम टार्ट थर्टी बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अगर आपको खांसी है और आपको बलगम जमा हुआ है और आपको सोते समय अगर खांसी आ रही है तो चाहे आप यूपेटोरी थर्टी लेंगे या एंटिम टार्ट लेंगे, इसके बच्चों के लिए एक ओनली वन ड्रॉप दिन में तीन बार और अगर एडल्ट है तो दो से तीन ड्रॉप दिन में तीन बार। तो फर्स्ट मेडिसिन मैंने जो आपको बताया यूपेटोरी पर्फ, सेकंड है एंटिम टार्ट, एंटीमोनियम टार्ट्रेट बोलते हैं इसको, थर्टी पोटेंसी में। नेक्स्ट मेडिसिन जो आप लोगों ने अभी काफी लास्ट वन ईयर में सुना होगा, ड्यूरिंग कोविड भी ये काफी डॉक्टर्स ने प्रिस्क्राइब की थी, आर्सेनिकम एल्बम थर्टी। आर्सेनिकम एल्बम थर्टी अपने आप में बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अगर आपको हाई Fever है, रात को सोते समय आपको Fever आ रहा है, खांसी बहुत ज्यादा है, फ्रिक्वेंटली आपने एंटीबायोटिक्स लिए और मेडिसिन लिए जिससे आपको कोई ज्यादा इंपैक्ट नहीं लगा है और आपको रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो आप आर्सेनिकम एल्बम थर्टी आप घर पे लाके रख सकते हैं। दो से तीन ड्रॉप दिन में आप चार बार लीजिए और बच्चों के लिए वन टू टू ड्रॉप आप दिन में दो बार दे सकते हैं। आर्सेनिकम एल्बम में आपको इमीडिएट रिलीफ मिलेगा, आपका Fever कम होगा और आपको अगर आपके टॉन्सिल्स में प्रॉब्लम है तो भी ये आर्सेनिकम एल्बम बहुत अच्छी काम करते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो मेडिसिन है एकोनाइट थर्टी, ये मैं रिकमेंड करूंगा कि हर बच-, हर फैमिली में एकोनाइट थर्टी Homeopathy medicine, चाहे वो एस बी एल को हो या डॉक्टर रिक्विक के आप लोग घर पर रखिए। एकोनाइट थर्टी स्पेशली जिनका Cough काफी ज्यादा आ रहा है और कई बार ऐसा लगता है कि छाती में बलगम जमा हुआ है और लूज नहीं हो रहा है, निकल नहीं रहा है, जिसकी वजह से खांसी काफी ज्यादा है, तो एकोनाइट थर्टी इन कंडीशंस में बहुत अच्छा काम करती है। एकोनाइट थर्टी का आप दो से तीन ड्रॉप दिन में तीन से चार बार एडल्ट्स के लिए और वन ड्रॉप दिन में दो बार बच्चों को दे सकते हैं। नेक्स्ट है इचिनेशिया मदर टिंचर। इचिनेशिया के आप टेन ड्रॉप्स Half M L half glass पानी में मिक्स करके दिन में तीन बार पीजिए तो इससे आपको इचिनेशिया से आपको काफ़ी ज़्यादा आपकी अगर नोज़ बंद है, आपको स्नीजिंग हो रही है, आपको छींक आ रही है, इसके अलावा अगर आपको खांसी है और काफ़ी दिन से आप सफरिंग कर रहे हैं, आपको एलर्जी है, डस्ट में जाने से आपको छींक आने लगती है, आपको खांसी है, इसके अलावा आपको कफ एंड cold की प्रॉब्लम रहती है, सुबह उठते हैं तो आपको अपनी नाक बंद रहती है तो इचिनेशिया आपको इसमें काफ़ी अच्छा मदर टिंचर आता है, इसका आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है काली बिच थर्टी। काली बिच थर्टी भी बच्चों के लिए बहुत अच्छी काम करते हैं क्योंकि बच्चे जनरली ठंड में बाहर जाते हैं, जाती उनको ठंडी हवा लग जाती है तो कफ एंड cold की प्रॉब्लम है। तो इसकी स्पेलिंग है K L I B I C H R O M I C U M Kali bich thirty, ये भी एसबीएल में मिलेगा आपको, डॉक्टर रिक्विक में भी मिलेगा। इसके आप तीन से चार बूंद एडल्ट को दिन में तीन बार दे सकते हैं। इससे इमीडिएटली कफ में काफ़ी रिलीफ मिलता है। इसके अलावा जिनको खांसी आ रही है, धसका जैसे खांसी लगता है या बार बार आपको दवाई लेनी पड़ रही है एंटीबायोटिक और उसके बाद भी आपके गले में आपका टॉन्सिल्स रेडिशनेस है, पसल्स है, काली बिच थर्टी उन पेशेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा काम करती है। नेक्स्ट है आपकी एलियम सिपा। एलियम सिपा थर्टी भी आपके कफ एंड cold के लिए Homeopathy Medicine है। इनमें से जो मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा, आप लोग ज़रूर यूज़ कीजिए एक आर्सेनिकम एल्बम थर्टी, एकोनाइट थर्टी और काली बिच थर्टी। ये तीन मेडिसिन ऐसी हैं जो हर बंदा अपने घर में रख सकता है, हर फैमिली में होना चाहिए। और फ्रिक्वेंटली क्योंकि अभी जैसे कि ठंड का मौसम है, काफ़ी ज़्यादा अगर मैं नॉर्थ की बात करूँ, दिल्ली एनसीआर में तो ठंड काफ़ी ज़्यादा पड़ रही है फ्रिक्वेंटली बच्चों को और एडल्ट्स को भी खांसी, जुकाम, इसके अलावा नाक बंद होने की परेशानी, हाई Fever, तो इसमें आपको aconite thirty, antim tart thirty, arsenicum album, इनमें से कोई भी एक मेडिसिन आप रखिए, स्पेशली आर्सेनिकम एल्बम बहुत अच्छा काम करेगी। और अगर बच्चों के अंदर है तो काली बीच थर्टी, ये दो मेडिसिन है जो बच्चों को आप दे सकते हैं। और अगर आपको फ्रिक्वेंटली कफ हो रहा है और आपको लग रहा है कि खांसी बलगम आपका लूज नहीं हो रहा है, तो उस केस में आप एकोनाइट थर्टी का यूज कर सकते हैं। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी और अगर आपको अच्छा लगे और आपको लगता है कि इससे आपको रिलीफ मिल रहा है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you so much.